Hello and welcome to our channel Education Adda, और आप सभी बच्चों का Education Adda चैनल पर स्वागत है। तो बच्चे आज हम लोग जो लेकर के आए हैं, है ना, हम लोग बहुत ही दिनों से, लगभग सात आठ महीनों से हम लोगों ने preparation करा, और वो भी हम लोगों ने किस चीज़ का preparation करा था, aligarh muslim university के लिए, आ, jamia university के लिए, आ, 11 science और डिप्लोमा इंजीनियरिंग, और फिर जो है बच्चे कॉमर्स के लिए, कॉमर्स ह्यूमैनिटीज़ है एंड आर्ट्स है, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज़ के लिए हम लोगों ने, अ, preparation किया था entrance exam के लिए, जो अलीगढ़ में, aligarh muslim university में होने वाला था। और उसमें बच्चे अभी तक, यानी कि आप लोगों ने 24 जो जुलाई था, है ना, 24 जुलाई को आप लोगों ने पेपर दिया। जो भी बच्चे, अ, 11 science और डिप्लोमा के लिए अप्लाई किए थे उन्होंने 24 को पेपर दे दिया है। अब वो लोग जो है वो बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं रिज़ल्ट का, ठीक है। तो रिज़ल्ट जो है बच्चे वो आपका कब आने वाला है, वो आपका अब जो ये अगस्त चल रहा है ना, अगस्त, तो अगस्त के एंड तक में सभी बच्चों का रिज़ल्ट जो है वो आ जाएगा, तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब हम लोगों को क्या करना है, जिन बच्चों का पेपर अच्छा नहीं गया, है ना, जिन बच्चों ने बहुत मेहनत करी लेकिन फिर भी पेपर जो है वो उनका अच्छा नहीं गया, या फिर, अ, बच्चों ने मेहनत ही नहीं करी और पेपर उनका अच्छा नहीं चल, अच्छा नहीं गया, तो उन लोगों को क्या करना है। अगर वो चाहते हैं, है ना, वो लोग परेशान हो रहे हैं कि क्या होगा अब क्या होगा, तो हमने बताया था कि अगर आप लोग मेहनत करेंगे तो वो कभी भी ज़ाया नहीं होने वाला है, ठीक है। तो दोबारा से अच्छे से फिर से कम बैक करेंगे, बहुत ही अच्छे पावर में आएंगे, है ना, और फिर से मेहनत शुरू करेंगे और इस बार सिलेक्शन लेकर के रहेंगे। तो आज का जो ये वीडियो सेशन है, आज का जो ये वीडियो सेशन है, हम उन बच्चों के लिए लेकर के आए हैं जो इस साल यानी कि अगले साल यानी 2023 में, 2023 में क्लास 6 के लिए अप्लाई करेंगे aligarh muslim university में। तो जो बच्चे क्लास 6 के लिए aligarh muslim university में अप्लाई करना चाहते हैं 2023 नए सेशन के लिए, तो उन बच्चों का क्या-क्या क्राइटेरिया है, उनको क्या-क्या चीज़ें जो है, किस-किस चीज़ों की जानकारी लेनी बहुत ज़रूरी है, वो सारा इन्फॉर्मेशन हम बताएंगे कि जो यूनो मतलब aligarh muslim university में जो एग्ज़ाम होता है, क्लास 6 का एग्ज़ाम होता है, यहाँ देखो क्लास 6 का एग्ज़ाम होता है, उस entrance exam में क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी उसको देने के लिए, है ना, कि क्या syllabus क्या होगा, पूरा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो सेशन में हम आपको देने वाले हैं कि इन्फॉर्मेशन क्या है भाई, कि syllabus क्या होने वाला है, यानी कि क्लास 6 का जो entrance exam देंगे तो उसमें हमको क्या पढ़ना होगा, है ना। जिस तरीके से 11 science के लिए, आ, आप लोग अप्लाई करते हो, बच्चे अप्लाई करते हैं, तो उसको 9 और 10th पढ़ना पड़ता है। उसी तरीके से 6 क्लास के लिए आप अगर अप्लाई करोगे amu में तो आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, तो syllabus क्या होगा, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहता है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहता है, तो एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में भी बताएंगे। एलिजिबिलिटी क्या है, मतलब कि कौन-कौन से बच्चे एलिजिबल होंगे क्लास 6 को, का एंट्रेंस देने के लिए, सीट कितनी होती है, फीस कितनी है, एग्ज़ाम सेंटर कहाँ होते हैं, और होस्ट, और हॉस्टल है ना, हॉस्टल मिलता है या नहीं मिलता है, ये सारा इन्फॉर्मेशन आज हम आपको इस सेशन के माध्यम से बताएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। चलो तो आगे बढ़ने से पहले हमारा काम कर दें भाई आप लोग, है ना। हमारा क्या काम है कि जो भी बच्चे, जो भी स्टूडेंट इस प्लेटफॉर्म से नए जुड़ रहे हैं, तो सबसे पहले चैनल को क्या कर देंगे भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, पहला काम। दूसरा काम है सेशन को लाइक करेंगे और शेयर ज़रूर करेंगे, क्योंकि और भी बच्चे जिन बच-, जो बच्चे चाहते हैं कि क्लास 6 में अप्लाई करेंगे 2023 में, और उन तक ये इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो पहुंचना चाहिए। ठीक है, उन तक ये इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो पहुंचना चाहिए और कमेंट करके बताएंगे कि ये सेशन आप लोगों को कैसा रहा। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, याद से करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और ये जो को-, और हम लोगों का एक Education Adda लर्निंग ऐप है, है ना। Education Adda ने अपना एक खुद का ऐप बनाया है और वो ऐप का नाम है Education Adda लर्निंग ऐप। वो ऐप आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। आप लोग प्ले स्टोर पे जाओगे, डाउनलोड करोगे वो ऐप, वहीं पर पूरा कोर्स का preparation कराया जाता है। ठीक है बच्चे, तो अभी वो कोर्स आया नहीं है लेकिन आने वाला है। और वो कहाँ पर वो कोर्स आएगा, वो कोर्स आपका Education Adda लर्निंग ऐप पर आएगा, जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन है। देखो डाउनलोड करने का ऑप्शन आपको कहाँ पे मिलेगा भाई, आप जो है वो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ देखो इंस्टॉल कर सकते हैं Education Adda लर्निंग ऐप। चलिए, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं क्लास सिक्स्थ, है ना। क्लास सिक्स्थ का मतलब जो भी बच्चे amu में क्लास सिक्स्थ के लिए फॉर्म भरेंगे, entrance exam देना चाहेंगे, है ना, वहाँ पढ़ना चाहेंगे, तो उनको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी, क्या-क्या उनको इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए। तो आज हम इसमें आपको बताएंगे कि सीट्स कितनी होती है, फीस कितनी होती है, एलिजिबिलिटी क्या है, रिजर्वेशन क्या है, हॉस्टल मिलेगा या नहीं मिलेगा, मीडियम ऑफ एग्ज़ाम, एग्ज़ाम का मीडियम क्या होगा, आपका एग्ज़ाम हिंदी में होगा, इंग्लिश में होगा या उर्दू में होगा, वो बताएंगे, है ना। एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, यानी किस पैटर्न पे एग्ज़ाम होगा। तो आप लोगों को पता है कि पैटर्न क्या है, ओ एम आर बेस्ड होता है, ओ एम आर बेस्ड होता है, यानी कि एक आपको ओ एम आर शीट मिलता है और उसमें बहुत सारे round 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 जो है वो बबल्स आप लोगों को दिखेंगे। तो वो भी हम आपको बताएंगे जब हम लोग preparation कराएंगे तो सारा इन्फॉर्मेशन आपको बताएंगे है ना, कि किस तरीके से क्या-क्या करना है। एलेवेंथ के preparation में हमने पूरा डिटेल बताया और बहुत अच्छे, अच्छा पेपर गया है बच्चों का, है ना, और इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा सिलेक्शन भी होने वाला है इस बार। jamia में आप लोगों ने देखा ही है कितना अच्छा रैंक आया है हमारे बच्चों का। Syllabus क्या होगा, निगेटिव मार्किंग होता है या नहीं होता है, तो भाई क्लास 6 में निगेटिव मार्किंग नहीं होता, नाइन्थ में भी नहीं होता है। और Cutoff क्या रहने वाला है, यानी कि कितना मार्क्स आप लोग ऑब्टेन करेंगे, है ना, तो आपका सिलेक्शन पक्का होगा। वो सारी चीज़ आज हम बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले सीट, सीट देख लो भाई, बॉयज़ के लिए। ये सीट किसके लिए है भाई? बॉयज़ के लिए, लड़कों के लिए। लड़कों के लिए सीट कितनी है? दो स्कूल है, दो तरह के स्कूल है, एक इंग्लिश मीडियम और दूसरा उर्दू मीडियम। तो भाई दो तरह के स्कूल चलते हैं, दो तरह के स्कूल चलता है आपका। इंग्लिश मीडियम भी स्कूल चलेगा और उर्दू मीडियम भी स्कूल चलता है। कहाँ पर भाई? amu में। हम कहाँ की बात कर रहे हैं? amu की बात कर रहे हैं, aligarh muslim university का। तो इंग्लिश मीडियम में दो स्कूल है, एक है एसटीएस स्कूल और दूसरा है AMU सिटी स्कूल। तो एसटीएस स्कूल में कितने सीट हैं? 45 सीट है। और AMU सिटी स्कूल में कितने सीट है? 90 सीट है, तो इसमें ज़्यादा है। उर्दू मीडियम में एक स्कूल है आपका AMU सिटी स्कूल, और इसमें कितना सीट है? 45 सीट है। किसके लिए भाई? लड़कों के लिए, बॉयज़ के लिए, बॉयज़ के लिए। समझ में आ गया? सीट बॉयज़ के लिए कितनी है? आगे बढ़े, गर्ल्स की बात करते हैं। अब किसकी बात करेंगे भाई हम? गर्ल्स की बात करेंगे, गर्ल्स की। तो गर्ल्स के लिए भी दो स्कूल है, एक आपका इंग्लिश मीडियम है, दूसरा उर्दू मीडियम है। इंग्लिश मीडियम में कौन सा स्कूल है भाई? AMU गर्ल्स स्कूल, और इसमें कितने सीट हैं? 45 सीट है, ठीक है। और उर्दू मीडियम में AMU city girls high school, और इसमें कितना सीट है? 40 सीट है। टोटल सीट की अगर हम बात करें तो इसमें कितना हो गया भाई? 85 सीट्स। कितने हो गए? 85 सीट्स। और अगर हम बॉयज़ की बात करें तो बॉयज़ में सीट ज़्यादा है, यहाँ पर देख लीजिए कितना है, ये हो गया 135 और ये 45, कितना हो गया देख लो भाई, ऐड कर लो, 10 8 है ना, एक, 180, 180 सीट। बॉयज़ के लिए कितने सीट हो गए? 180 सीट्स। और गर्ल्स के लिए कितना सीट हो गया? 85 सीट्स। गर्ल्स के लिए कम सीट है, ठीक है। चलिए और इंफॉर्मेशन लेते हैं भाई। एलिजिबिलिटी क्या है, है ना, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन क्या लिखा हुआ है? Passed class 5 from a school which is registered and recognised by a competent government authority और is affiliated to an approved public examination board. यानी कि वैसे बच्चे इस एग्जामिनेशन को, इस, अ, entrance exam को क्वालिफाई करेंगे जो बच्चे क्लास 5 पास होंगे। क्या होंगे? पास होंगे।
कैसे स्कूल से? वैसा स्कूल जो ऑथराइज्ड होगा, है ना। पर, अ, प्राइवेट से भी ऑथराइज्ड हो सकता है और गवर्नमेंट से भी ऑथराइज्ड हो सकता है, दोनों में से ऑथराइज्ड होगा। रजिस्टर्ड होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए और क्लास 5 पास होना चाहिए, वो बच्चा पास होना चाहिए। ये मैटर नहीं रखता कि आपने कितना परसेंटेज लाया, पास होना चाहिए। ये नहीं कि बोल रहे हैं कि 60% से ज़्यादा परसेंट लाएगा तभी वो बच्चा जो है वो amu का एग्ज़ाम दे सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। पास होना चाहिए, ठीक है। तो बच्चा क्या होना चाहिए भाई? पास होना चाहिए, पास, पास होना चाहिए, परसेंटेज मैटर नहीं रखता है। और क्या है नोट में, यहाँ पर क्या लिखा हुआ भाई देख लेते हैं नोट में क्या है। For a verification the registration, recognition और the affiliation number of the school should be clearly mentioned on the qualifying examination mark sheet और सर्टिफिकेट। जब आप एग्जाम, एग्जाम देने के बाद जब आप एडमिशन लेने के लिए जाओगे तो जो मार्कशीट लेके जाओगे, जो सर्टिफिकेट लेके जाओगे, तो उस स्कूल का रजिस्ट्रेशन नंबर या रिकॉग्निशन नंबर या एफिलिएशन नंबर क्लियर वहाँ पर मेंशन होना चाहिए आपके मार्कशीट में, ताकि अच्छे से आसानी से वेरिफिकेशन किया जा सके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एज लिमिट क्या है? एज लिमिट क्या है, कौन-कौन से बच्चे ये पेपर दे सकते हैं? तो भाई बच्चों का एज जो है वो 10 से 12 साल होना चाहिए। 10 से 12 साल के बच्चे ही ये टेस्ट दे सकते हैं। अगर बच्चा 9 साल का है तो नॉट एलिजिबल, अगर बच्चा 13 साल का है तो नॉट एलिजिबल। 10 से 12 साल के बीच में होना चाहिए, या तो 10 साल हो या तो 12 साल हो या 11 हो, ये एज लिमिट है। ये क्या है? एज लिमिट है। और वो कहाँ से काउंट होगा भाई? मार्च 31 से 2023 तक, मार्च 31 में 2023 तक उसका ये एज होना चाहिए, 10 से 12 के बीच में होना चाहिए, ठीक है। That is the date of birth to the applicant must be lie between April zero one दो हज़ार ग्यारह, अप्रैल 2011 से लेकर के 31 मार्च 2013 तक, 13 के बीच में होना चाहिए, है ना। तभी जाकर के ये जो है वो, ये एज जो है वो पूरा होगा, 10 से 12 साल। याद रखना 10 से 12 साल के बीच के बच्चे ये टेस्ट देंगे, ठीक है। चलिए एग्जाम पैटर्न क्या है ये समझ लो। थ्रू एडमिशन टेस्ट, ये किसके जरिए होता है एग्जाम? एडमिशन टेस्ट होता है, सभी बच्चों को पता है, है ना, एडमिशन टेस्ट होता है। Total merit will have the following components, और ये जो टेस्ट होता है दो मोड में होता है, लेकिन जो मेन मोड है वो आपका है रिटन टेस्ट। वो क्या है? रिटन टेस्ट। रिटन टेस्ट होता है 85 मार्क्स का, यानी वही आपका एमसीक्यू पैटर्न होता है। ये आपका जो है एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, कितने रहेंगे? 85 क्वेश्चंस रहेंगे और वो 85 मार्क्स का रहेगा, 85 मार्क्स का रहेगा। ये रिटर्न कहलाता है।
फिर जब इसमें बच्चा पास हो जाता है, क्वालिफाई हो जाता है, तो फिर दूसरा मोड होता है आपका इंटरव्यू। क्या होता है? इंटरव्यू। तो देखो भाई, क्लास 6 हो या class 9 हो, इसमें इंटरव्यू देखने को मिलेगा, इंटरव्यू होता है, ठीक है। इंटरव्यू कितने मार्क्स का होगा? 15 मार्क्स का। कितने मार्क्स का? 15 मार्क्स का। टोटल कितना हो गया? 100 मार्क्स। लेकिन ज़्यादा डिपेंड आपका किस पे करना है? रिटन टेस्ट पे। रिटन टेस्ट में अगर आप 70 ले आते हैं, इंटरव्यू अगर आपको बुला, इंटरव्यू में आप क्वालिफाई हो जाएंगे, और इंटरव्यू में जब जाएंगे तो सिर्फ बैठने से ही आपको जो है, इंटरव्यू अटेंड करने से ही आपको 6 से 8 नंबर दे दिया जाता है, 6 से 8 नंबर दे दिया जाता है। और अच्छा गया तो और अच्छा नंबर आपको मिल जाएगा। आ रही बात समझ में? ये चीज़ है, ठीक है, ये चीज़ होना ज़रूरी है। चलो आगे बढ़ते हैं। Test paper detail, test paper detail में देखो क्या है। The written test shall comprise two section as declared below. दो सेक्शन होता है, एक सेक्शन होता है आपका सेक्शन 1, सेक्शन 1 में आपका लैंग्वेज होता है, क्या होता है? लैंग्वेजेस होता है। और सेक्शन 2 में, सेक्शन 2 में आपका math होता है एंड science होता है, math एंड science होता है। और लैंग्वेज में क्या होता है? लैंग्वेज आप लोगों को पता है क्या होता है? इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, ठीक है, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू। तो सेक्शन 1 कितने मार्क्स का होता है? 25 मार्क्स का होता है। यहाँ पर देखो 25 मार्क्स, कितने क्वेश्चन? 25 question, 25 objective type question MCQ of 1 mark each on languages English, Urdu and Hindi. Language कितने मार्क्स का हो जाएगा सेक्शन 1? 25 मार्क्स का। सेक्शन 2 60 मार्क्स का होता है। कितने मार्क्स का होता है? 60 मार्क्स। सेक्शन 2 में क्या आता है आपका? मैथमेटिक्स एंड science, 30 नंबर का math, 30 नंबर का science. ये टेस्ट क्वालिफाई करने के लिए आपको सेक्शन 1 में 40% मार्क्स ऑब्टेन करने होंगे, यानी कि 25 में से 25 नंबर का 40% आपको ऑब्टेन करना पड़ेगा, यहां पे लिखा हुआ है, ठीक है, आगे अभी हम बताएंगे। तो ये समझ में आया, दो सेक्शन में होता है। चलिए यहां पर देखिए, It is essential that the candidate obtain a minimum of 40% marks in section 1. Section 1 क्या था? लैंग्वेज था। सेक्शन 1 क्या था? लैंग्वेज था, यानी कि आपका इंग्लिश था, हिंदी था, हिंदी और उर्दू, इन तीनों में आपको 40% मार्क्स लाना पड़ेगा। और ये तीनों मार्क्स आता है कितना है? 25 मार्क्स का। तो 25 मार्क्स का 40% मार्क्स आपको ऑब्टेन करना पड़ेगा, अदरवाइज आप क्वालिफाई नहीं करोगे, ठीक है, क्लियर है? The Test paper syllabus shall be the same as prescribed for class 5 by CBSE, NCERT and followed in university school. Test paper का Syllabus यानी कि आपको पढ़ना क्या है, तो भाई जो आप स्कूल में क्लास 5 में जो सीबीएसई का Syllabus होता है, एनसीईआरटी का Syllabus होता है, वही आपको पढ़ना है, science और math. ठीक है, तो यहाँ समझ में आ गया, math 30 मार्क्स का होता है, science 30 मार्क्स का होता है और लैंग्वेज 25 मार्क्स का होता है। टोटल आपका कितना हो गया, 85 मार्क्स हो गया, 85 मार्क्स। अब 15 मार्क्स जो होता है वो आपका इंटरव्यू का होता है। ठीक है, चलो कैटेगरी देख लेते हैं भाई। रिजर्वेशन, रिजर्वेशन भी है amu में, aligarh muslim university में। उनके किन बच्चों के लिए रिजर्वेशन ये समझ लो। एक कैटेगरी यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ, चाइल्ड ऑफ amu alumni, यानी सीए कैटेगरी। सीए कैटेगरी उन बच्चों को मिलता है जिनके फादर या मदर, यानी जिनके पेरेंट्स aligarh muslim university से ही उन्होंने पढ़ाई की, तो उन बच्चों को मिलता है सीए कैटेगरी, रिजर्वेशन है। ठीक है, दूसरा है आपका सी, अच्छा child of, child of AMU alumni, अच्छा इसमें एम्प्लॉय है, ये क्या है भाई, एम्प्लॉय, एम्प्लॉय। तो जो aligarh muslim university में एम्प्लॉय है, चाहे वो घास काटने वाला क्यों नहीं हो, चाहे वो खाना बनाने वाला क्यों ना हो, गेट कीपर क्यों ना हो, उनके, उनके बच्चों को मिलेगा ये वाला कैटेगरी, सी कैटेगरी रिजर्वेशन। और जो फिजिकली चैलेंज्ड होंगे भाई, है ना, फिजिकली चैलेंज बच्चों को रिजर्वेशन मिलता है। तो ये तीन तरह का रिजर्वेशन आपको मिलेगा। ठीक है, इनमें से अगर कोई नहीं है तो वो एक्सटर्नल कहलाते हैं, है ना, एक्सटर्नल कहलाते हैं और उनको कोई रिजर्वेशन नहीं मिलता है। ठीक, निगेटिव मार्किंग, क्लास 6 के एग्जामिनेशन में निगेटिव मार्किंग नहीं होता, तो no negative marking, no negative marking, there shall be no negative marking in the evaluation. इस एग्जाम में, क्लास 6 के एग्जाम में निगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं। ठीक है, तो पूरा पूरा बना करके आओगे। ठीक, चलिए फीस कितनी है भाई देख लेते हैं, कितना मिनिमम फीस होता है। फीस देखो, 1 से क्लास 8 तक बॉयज़ के लिए 4200 पर ईयर की बात कर रहे हैं, एक साल का 4200 है ना। नाइन टेंथ का छियासठ सौ, सिक्सटी सिक्स हंड्रेड सालाना फीस। और 1 से 10 गर्ल्स का, गर्ल्स का 4200 सालाना है, ये एनुअली फीस है। एक साल का कितना लगेगा, 4200।
ठीक है, एक साल का कितना लगेगा? बयालीस सौ। तो समझ लो कितना कम फीस है। और आप उसको इंस्टॉलमेंट में भी दे सकते हैं, आप तीन इंस्टॉलमेंट चार इंस्टॉलमेंट में भी दे सकते हैं, आप चार इंस्टॉलमेंट में दे सकते हैं। देख लो यहाँ पर, तो पहला इंस्टॉलमेंट एक हज़ार पचास रुपये का, तो कितना सस्ता स्कूल है ये समझ सकते हैं आप लोग। यही होता है सेंट्रल university में पढ़ाई करने का फ़ायदा। आपका साल का बयालीस सौ है, वो भी आप चार इंस्टॉलमेंट में दे सकते हो। साल का यहाँ पर कितना है भाई? छियासठ सौ, तो आप वो इंस्टॉलमेंट में दे सकते हो, चार इंस्टॉलमेंट में, सोलह सौ सोलह सौ करके चार बार, है ना सस्ता। तो गार्जियन का पैसा बचाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये फीस है, फीस स्ट्रक्चर है। आगे देखते हैं, Cutoff की बात करें, Cutoff की बात करें तो 85, 85 मार्क्स का रिटर्न होता है। क्या होता है? रिटर्न टेस्ट होता है, रिटर्न टेस्ट होता है। और आपका 15 मार्क्स का इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू होता है, ठीक है। तो इस 85 मार्क्स में आपको कितना लाना है? आपको लाना है 70। और इस 15 में से आप इंटरव्यू में अगर बैठ जाएंगे, आप अगर उसमें सिर्फ अटेंड कर लेंगे इंटरव्यू, तो आपको 6 से 7 मार्क्स मिल जाता है। कितना मिल जाता है? 6 से 8 मार्क्स मिल जाता है। और थोड़ा अच्छा चला गया तो आपको 10 से 12 मार्क्स मिल जाएगा, है ना। तो 70 मेन जो है आप इंटरव्यू के लिए 70 मार्क्स पे एलिजिबल हो जाएंगे अगर आपका 70 मार्क्स आ जाएगा, 70 मार्क्स। और ज़्यादा आ गया 75 80 आ गया तो और अच्छी बात है, है ना। 70 से 75 है ना, 70 टू 75 आपको स्कोर करना है रिटन टेस्ट में। और उसके बाद इंटरव्यू में आपको बुला लिया जाएगा और इंटरव्यू में बैठने से आपको कितना मिल जाएगा? 6 से 8 मार्क्स ऐसे ही मिल जाएगा। अगर अच्छा गया तो 10 से 12 मार्क्स आपको मिल जाएगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा पक्का, ठीक है। तो ये था पूरा क्लास 6 का इंफॉर्मेशन। जो भी बच्चे aligarh muslim university में क्लास 6 के लिए entrance exam देना चाहते हैं तो ये पूरा वीडियो ज़रूर देखेंगे, समझ लेंगे कि क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होती है, क्या-क्या हमको करना पड़ेगा। और उसके बाद ये सोचना है कि पढ़ाई अब करें कैसे और कहाँ से पढ़ें, तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। तो एक बात हम बता देते हैं कि 2023 के entrance exam के लिए क्लास 6 के लिए Education Adda एक स्पेशल batch शुरू कर रहा है, ठीक है। तो आप लोग वो batch ज़रूर ज्वाइन करें अगर आप लोग चाहते हैं कि aligarh muslim university में क्लास 6 में आपका एडमिशन हो और आप अच्छे से अगर preparation करना चाहते हैं तो Education Adda का batch ज्वाइन करें। आप लोग Education Adda learning app play store से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और आपको इसी तरह यूट्यूब पे पूरा इन्फॉर्मेशन बत-, दे दिया जाएगा, अपडेट आता रहेगा कि वो batch कब से शुरू होने वाला है, ठीक है। यहाँ देखिए, क्लास सिक्स entrance exam का जो batch है बच्चे, ये आपका Education Adda लर्निंग ऐप पर 21 अक्टूबर से शुरू होने वाला है, 21 अक्टूबर 2022। अभी क्या चल रहा है? अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। तो अक्टूबर में 21 अक्टूबर को ये batch आपका स्टार्ट होगा सिक्स क्लास के लिए। और ये सिक्स क्लास का batch का नाम क्या है भाई? एम्बिशन batch. कौन सा batch है? एम्बिशन batch. ये सिक्स क्लास के लिए है। ये स्टार्टिंग होने वाला है आपका 21 अक्टूबर 2022 में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में क्लास सिक्स के Whatsapp ग्रुप का लिंक दिया गया है, तो आप वहां उस लिंक से क्लास सिक्स में जो भी बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं वो ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर अपडेट आता रहेगा कि कब batch शुरू होने वाला है, सारा इन्फॉर्मेशन वहां पर आता रहेगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में ग्रुप का लिंक दिया गया है, आप वहां से ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये एम्बिशन batch हमारा चलेगा 21 अक्टूबर से, है ना। अगर जिन बच्चों को पता नहीं है तो हमारा जो इस साल जो batch चल रहा था मिशन amu jamia 2.0, अंतिम batch, डबल धमाल, अलीगढ़ जंक्शन, ये सारे batch हमने चलाए थे 11 science के लिए और उनमें बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस बच्चों ने दिखाया है और इंशाअल्लाह इस बार सिलेक्शन भी लेकर के आएंगे, ठीक है। चलिए, और दूसरा batch क्या है भाई? क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए भी हम लोगों ने batch लेकर के आया। हम लोगों को class 9 के batch का नाम क्या है? Catalyst batch. Catalyst batch class ninth वालों के लिए लेकर के हम लोग आए हैं और ये भी Education Adda लर्निंग ऐप पर होगा और ये भी 21 अक्टूबर 2022 से भी शुरू हो रहा है। और इसका भी जो Whatsapp ग्रुप लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। और ये सारा जो कोर्स होगा ये सब कहाँ होगा? Education Adda लर्निंग ऐप पर होगा, ठीक है। ऑफिशियल ऐप है हम लोगों का। चलिए, तो फिर उसी तरीके से हम जिस तरीके से बता रहे हैं, तो aligarh muslim university में होने वाले 2023 में जो entrance exam होगा 11 science एंड डिप्लोमा इंजीनियरिंग के लिए, तो उसके लिए भी हम लोग batch लेकर के आ रहे हैं मिशन amu jamia 3.0। कौन सा है भाई? मिशन amu jamia 3.0। क्योंकि हम लोगों ने इस साल 2022 में 2022 में हम लोगों ने batch चलाया AMU jamia 2.0, मिशन AMU jamia 2.0। उसके बाद फिर डबल धमाल, उसके बाद फिर अलीगढ़ जंक्शन, ठीक है। तो ये सारे कोर्स और फिर अंतिम batch, ये सारे कोर्स जो है Education Adda लर्निंग ऐप पर, है ना, बहुत ही अच्छे से वहाँ पर चला है और ये सारे कोर्स में बच्चे इनरोल्ड हुए हैं और उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, रिजल्ट भी आने वाला है, रिजल्ट भी आ जाएगा अगस्त के एंड में, है ना। ये जो रिजल्ट, ये जो मंथ है अगस्त का मंथ है, इसमें सारे रिजल्ट आ जाएंगे, ठीक है। मिड अगस्त से जो वो सारे रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे, तो आप लोग परेशान बिल्कुल नहीं होंगे। तो जो भी बच्चे 2023 में, 2023 के लिए अप्लाई करना चाहते हैं aligarh muslim university में 11 से science and diploma entrance exam के लिए, तो वो हमारा batch बिल्कुल ज्वाइन करेंगे। जो कब आएगा बच्चे, वो आएगा दिसंबर में। वो कब आएगा? वो दिसंबर में आएगा। हम लोग दिसंबर से batch स्टार्ट करते हैं, तो 5 दिसंबर से स्टार्ट होगा 11 science and diploma engineering entrance exam का preparation batch, जिसका नाम है मिशन amu jamia 3.0, ठीक है। और ये सारा batch आपको कहाँ मिलेगा? ये सारा batch आपको मिलेगा, है ना, ये आपका एम्बिशन batch क्लास 6 के लिए, कैटलिस्ट batch class 9 के लिए, मिशन amu jamia 3.0 class 11th science and diploma engineering के लिए, ये तीनों batch जो है 2023 में जो entrance exam होने वाले हैं ये उनके लिए है। और ये तीनों batch आपको कहाँ मिलने वाला है? ये तीनों batch आपको मिलने वाला है Education Adda लर्निंग ऐप। और वो ऐप आपको कहाँ मिलेगा? वो ऐप आपको मिलेगा प्ले स्टोर पे, गूगल प्ले स्टोर पे। तो आप लोग प्ले स्टोर पे जाएं, Education Adda लर्निंग ऐप जो है वहाँ से आप लोग डाउनलोड करें, है ना। वहाँ से आप ये Education Adda लर्निंग ऐप डाउनलोड करेंगे और डाउनलोड करने के बाद वहाँ पर आपका स्टोर सेक्शन में batch आएगा। वो batch कहाँ आएगा? स्टोर सेक्शन में वो batch आ जाएगा, वहाँ से परचेस करेंगे। अभी ये सारा batch नहीं आया है। class 9th और क्लास 6 का जो batch है वो 21 अक्टूबर को आएगा और class 11th and diploma engineering entrance exam का जो batch है वो दिसंबर 5 से आएगा। तो आप लोग तैयार हो जाएं और इन सभी अभी से जुड़े हम लोगों के साथ जुड़ने के लिए, अपडेट्स पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में ये तीनों क्लासेस का Whatsapp, Whatsapp ग्रुप जो है वो, अ, दिया गया है, उसका लिंक दिया गया है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। आ रही बात समझ में? तो आई होप ये सारा इन्फॉर्मेशन आपके लिए इनफ है, है ना। आपको बहुत अच्छी तरीके से सब कुछ समझ में आ गया होगा, है ना। तो अगर समझ में आ गया है तो ये जो सेशन है, ये जो इन्फॉर्मेशन वीडियो है, इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, ये आगे बच्चों और बच्चों तक पहुंचाएं जो preparation करना चाहते हैं। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे। ठीक है बच्चे, तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त होता है। Thank you so much.